और जिस तरह से जावेद अहमद पर लगा है हत्या का आरोप, एफ I R दर्ज कर ली गई है, बजरंग दल के नेता की हत्या का आरोप। ऐसे में खुद जावेद अहमद भी अपनी सफाई देने के लिए सामने आए।
जावेद अहमद News eighteen India के साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सर, आपके ऊपर एक हत्या का आरोप है, प्रदीप हैं बजरंग दल के, और आप पर आरोप ये लगाया गया है कि आपने गाड़ी से पीछा किया, घेर कर रोड से मारा, इस तरह की बातें लिखी गई हैं और बाद में प्रदीप की मौत हो गई। क्या कहना चाहेंगे?
देखो, मुझे दुख है इस बात का। वो भी किसी का बच्चा था, किसी का भाई है। ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए भविष्य में, और मैं निंदा करता हूं ऐसी घटनाओं की। और ये बहुत ही दुखद भरी घटना थी हमारे प्रदेश के लिए नहीं, पूरे देश के लिए। और रहा सवाल इस घटना से, तो ये घटना का टाइम जो ये बता रहे हैं, घटना का टाइम ये लोग बता रहे हैं साढ़े दस बजे का, जबकि मैं इस शहर में सात बजे से ही पहले चला गया था। मैं सात बजे यहां से अपने गांव चला गया था अपनी मां के पास, और वहां से फिर मेरा एक रिश्तेदार आया हुआ था, मैं उसके साथ रिश्तेदार के वहां चला गया जो यहां से अस्सी किलोमीटर दूर है। यानी कि घटना का टाइम है दस बजे का, साढ़े दस बजे का, और मैं यहां से सात बजे निकल चुका हूं। घटना से चार घंटे तीन घंटे पहले निकल चुका हूं, और अगले दिन आठ बजे मैं सोना आया हूं।
जावेद हमारे सहयोगी इस वक्त हमसे सीधे जुड़ रहे हैं। जावेद, जिस तरह से सफाई दी जा रही है, लेकिन एक बड़ी वारदात हुई है इस पूरे मामले में, अब किस तरह की कार्रवाई की बात कही जा रही है?
देखिए, पुलिस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही है। इसमें एफ I R में साफ तौर पर लिखा है कि करीब दो सौ लोगों की एक भीड़ थी जिसे जावेद अहमद नेतृत्व कर रहे थे। लेकिन News eighteen India ने एक्सक्लूसिव जावेद अहमद से बात की है। उन्होंने कहा है कि वो उस वक्त मौजूद ही नहीं थी। दंगों जब जो वारदात का टाइम है वो करीब साढ़े दस बजे का, जबकि वो अस्सी किलोमीटर दूर सात बजे ही निकल गए थे किसी अपने रिश्तेदार के यहाँ, और अगले दिन सुबह आठ बजे आए थे। वो सबूत भी News eighteen India को उन्होंने दिखाए, सी सी टी वी वो दिखाए उन्होंने।
जी
लेकिन पुलिस इस पूरे मामले में इन्वेस्टिगेशन आगे करेगी, क्योंकि छह लोगों की देखिए इसमें मौत हुई है और सभी में पुलिस ने एफ I R दर्ज की है।
जी
और इन मामलों में अलग अलग मामलों में जो करीब छप्पन एफ I R दर्ज हुई है, सब में आ, कुछ लोगों को पकड़ा गया है और जो अभी पकड़ में नहीं आए हैं उनकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। साफ तौर पर पुलिस का अब तक जो एक्शन है उसके मुताबिक यही लग रहा है कि किसी को पुलिस बख्शेगी नहीं इस पूरे मामले में। जी।
और ये सबसे खास बात भी है जिस तरीके से सफाई आ रही है, लेकिन एक बड़ी खबर आ रही है इस वक्त हरियाणा के नूंह से, जहां पर जबरदस्त तरीके से हिंसक वारदात इकतीस तारीख को हुई। बताया ये गया है कि मेवात ब्रजमंडल जलाभिषेक समिति की ओर से आयोजन किया गया था। सोमवार का दिन था कि यहां पर बड़ी तादाद में शिव भक्त जलाभिषेक करेंगे, लेकिन आरोप ये लग रहा है कि एक पूर्व नियोजित तरीके से इन शिव भक्तों पर हमला किया गया। ना सिर्फ हमला और लूटपाट किया गया, बल्कि कई गाड़ियों को आग के हवाले भी कर दिया गया। और उसके बाद नूह प्रशासन का सख्त एक्शन को भी देखने को मिल रहा है। एक के बाद एक कई ऐसी इमारतों को ध्वस्त किया जा रहा है जो बताया जा रहा है कि गलत तरीके से बनाई गई थी या जो इस पूरी आपराधिक मामले में किसी न किसी तरीके से कोई कनेक्शन रखती है।
नूह की ये सड़कें उस दिन की गवाह हैं जब नफरत की चिंगारी से इन सड़कों पर विद्रोह की ज्वाला धधकी थी। नूह के कोने कोने में सांप्रदायिक सुर बुलंद हो रहे थे। दो समुदायों के बीच झड़प ने कई परिवारों के दीप बुझा दिए थे, लेकिन अब उस हिंसा का जवाब होगा, अब उस हिंसा का हिसाब होगा, क्योंकि हिंसा के गुनहगारों के आशियानों के सामने बुलडोजर तैयार है और बुलंद इन मीनारों को किसी तिनके की तरह मिट्टी में मिलाने की कोशिश की जा रही है। अवैध अतिक्रमण पर बुलडोजर कार्रवाई के लिए पहुंच चुका है और नफरत के उन ठेकेदारों पर कार्रवाई की जा रही है। हिंसा प्रभावित नूह में विध्वंस अभियान के तहत सुबह सात बजे ही बुलडोजर एक्शन के लिए तैयार हो गया। नूह के होटल के पास अवैध ढांचे को ढहा दिया गया। अधिकारियों का कहना है कि होटल के पास कुछ ढांचे अवैध रूप से बनाए गए थे, कुछ कथित रूप से पिछले दिनों हुई हिंसा में शामिल लोगों के थे। नूह में हिंसा और इसे भड़काने वाले लोगों पर सरकार की पूरी नजर है और इन पर एक्शन भी लिया जा रहा है। डिप्टी सी एम दुष्यंत चौटाला ने कहा है कि किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा।
संज्ञान में है, एक सौ दो एफ I R हो चुकी है। अनेकों लोगों को रिमांड पर भी और जुडिशियल कस्टडी में भी भेजा गया है। मीडिया, सोशल मीडिया और अलग अलग प्रकार के कम्युनिकेशंस के अंदर जिन जिन लोगों की इन्वॉल्वमेंट हुई है उनको मॉनिटर किया जा रहा है और सख्त से सख्त कार्रवाई। मुझे लगता है हम ही नहीं, सभी लोग चाहते हैं कि उन लोगों के खिलाफ हो जिनने haryana जैसे अमन शांति वाले प्रदेश में इस तरह की घटना को उकसाया है।
haryana में हुई सांप्रदायिक झड़प के बाद सरकार एक्शन में है। नूह के डिप्टी कमिश्नर को हटा दिया गया है। पूरे haryana में अब तक एक सौ चार मामले दर्ज किए गए हैं, करीब दो सौ सोलह गिरफ्तारियां हुई हैं और तिरासी लोग हिरासत में हैं।
हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं, जो भी इस तरह की अफवाह है या कोई भी अनर्गल बातों को सोशल मीडिया पे फैलाकर माहौल खराब करने का प्रयास कर रहे हैं, मैं चेतावनी दे रही हूं कि उनके इस तरह के प्रयास को सफल नहीं होने दिया जाएगा और Haryana पुलिस सख्त से सख्त कदम उठाएगी। कुल मिला के पूरे haryana राज्य भर में लगभग एक सौ चार केसेस रजिस्टर हुए हैं, जिसमें दो सौ सोलह के करीब गिरफ्तारियां हुई हैं और तिरासी प्रिवेंटिव अरेस्ट है।
haryana में हुई हिंसा के बाद धीरे धीरे शांति लौट रही है। इस बीच सरकार सख्ती के मूड में नजर आ रही है। प्रशासन की कार्रवाई आज भी जारी है और शनिवार को भी बुलडोजर कार्रवाई जारी रखी गई थी, जब बिरयानी चौक पर अवैध इमारतों को धराशायी किया गया था। नूंह के सर्किट हाउस में पुलिस के आला अधिकारियों ने कांग्रेस और बीजेपी के बड़े नेताओं से मुलाकात की। haryana में शांति बनाए रखने की हिदायत दी। इस दौरान पूर्व विधायक चौधरी जाकिर हुसैन ने हिंसा के आरोपियों पर सख्त एक्शन की मांग की है।
मेवात में पीछे गिरफ्तारियां भी हुई और जो आगे भी हुई हैं, और जिस विषय पे आला अधिकारियों से भी बात हुई है तो वो यही है कि जो दोषी हैं उनको पकड़ा जाएगा और निर्दोषों को उसके अंदर नहीं पकड़ा जाएगा। जो दोषियों के खिलाफ उसके अंदर कार्रवाई होगी, चाहे वो कितना ही बड़े से बड़ा आदमी हो, चाहे वो चाहे वो मोनू मानेसर हो, चाहे वो मम्मन मम्मन खां एम एल ए हो।
नूंह में इंटरनेट सेवाएं आठ अगस्त तक बंद रहेंगी। वहीं पलवल में सात अगस्त तक शाम पांच बजे तक इंटरनेट बंद रहेगा। शहर में धारा एक सौ चौवालीस लागू है और हर आने जाने वाले पर नजर रखी जा रही है।
और जिस तरह से अब एक के बाद एक ऐसी ही कई और घटनाओं की जानकारी मिल रही है, प्रशासन का भी सख्त एक्शन देखने को मिल रहा है। नूह में जगह जगह ऐसी इमारतों को जमींदोज किया जा रहा है जो अवैध तरीके से बनाई गई है। साथ ही साथ अब तक की तफ्तीश में यह भी पता चला है कि इन इमारतों के मालिकों का कनेक्शन उस हिंसक वारदात से भी है। और एक ऐसी और एक बड़ी इमारत को भी आज जमींदोज कर दिया गया। बस कुछ ही देर पहले नूह की सारा होटल को जमींदोज किया गया। बताया जा रहा है कि जहां से ब्रजमंडल शोभा यात्रा निकल रही थी, इसी होटल से जमकर पथराव किया गया और फिर उसी चौराहे पर जमकर आगजनी हुई। लेकिन आज उसका हशर क्या हुआ, कुछ देर पहले की हमारी ये रिपोर्ट देखिए। मेरे सहयोगी जो तस्वीर दिखा रहे हैं, ये यहां पर एक चार मंजिला होटल था, सहारा फैमिली रेस्टोरेंट। बताया जा रहा है कि बेसमेंट, ग्राउंड फ्लोर और उसके ऊपर तीन मंजिल और थी। हमारी नजरों के सामने ये पूरी तरीके से जमींदोज हो गई और ठीक इसी कैंपस से लगी हुई कई बाइक खड़ी हुई भी हमें दिखाई दे रही है। और बताया ये भी जा रहा है कि ये वही जगह है जहां से उस इकतीस जुलाई सोमवार के दिन में जब हिंसक वारदात हुई, जमकर लूटपाट हुई, तो यहां से कई बाइक चुरा ली गई थी, कुछ गाड़ियों को नालों में फेंक दिया गया था और जबरदस्त लूटपाट हुई थी। लेकिन आज जब ऐसे ही आरोपियों अपराधियों पर कार्रवाई हो रही है, ये बिल्डिंग पूरी तरीके से जमींदोज हो चुकी है। मेरे सहयोगी युगल दिखा रहे हैं किस तरीके से ये चौथे मंजिल पर लटका सीलिंग फैन अब जमीन पर आ चुका है। सीलिंग फैन ये दोनों ही बंद पड़े हैं, पूरी इमारत जमींदोज हो चुकी है। और इस तरीके से ये इमारत बताया जा रहा है कि जिसमें से स्टोन पेल्टिंग हुई थी और ये ठीक हमारे सामने यहां पर जे सी बी मशीन खड़ी है और ये उसी रोड पर बनी हुई होटल थी जहां से वो शोभा यात्रा गुजर रही थी। इकतीस जुलाई सोमवार के दिन में बताया जा रहा है कि और ऐसे में जबकि सहारा होटल को ध्वस्त कर दिया गया है, इसी होटल से जबरदस्त पथराव हुआ था, जमकर आगजनी फिर उसके बाद हुई है। और ऐसे में नूह के ही स्थानीय विधायक से भी हमने कुछ देर पहले ही बातचीत की है इसी होटल के सामने, और उन्होंने कहा है कि जो वाकई दोषी हैं उन पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। नूह में ही चौक पर वो मौजूद हैं, सड़कों पर जा रहे हैं, मुआयना कर रहे हैं। आफ्ताब साहब, इकतीस तारीख को एक ऐसी घटना हो गई नूह में जिसकी चर्चा देश और दुनिया में हो रही थी। उस दिन आपकी मौजूदगी वैसे नूह में ही थी?
जी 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 मैं उसी वक्त दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद यहाँ प्रशासन के डी जी पी महोदय के कॉल के ऊपर मैं यहाँ पहुँचा था।
जी,
हमने उसी समय जो है लोगों से बीच में जाके, सड़कों पे जाके अपनी अपील करी थी और शांति और इस बात में इस हिंसा को रोकने के जो जो प्रयास हो सकते थे उसमें पूरी अपनी साथियों सहित हमने मदद की।
एक भूमिका उस दिन आपने निभाई कि शांति कायम रहे, लेकिन इकतीस तारीख को कई सैकड़ों गाड़ियां जल गई और उसके बाद अब ये देखा जा रहा है कि प्रशासन का सख्त एक्शन भी देखने को मिल रहा है। और ये चार मंजिला यहां पर एक होटल है जो आज जमींदोज की गई और तीसरे दिन लगातार बुलडोजर वाला एक्शन जारी है। आपको लगता है कि इस तरह से अपराधियों पर जो है नकेल कसने में योगदान मिलेगा और एक नजीर बनेगी कि सख्त कार्रवाई हो रही है?
अगर ये बिल्डिंग वाले ने इसमें हिंसा में रहा हो तो कार्रवाई कीजिए, कौन रोकता है? हम तो कहते हैं दोषियों को दोष दीजिए।
और इस तरीके से अब एक्शन जारी है। लेकिन इंटरनेट सेवा से जुड़ी इस वक्त की एक और बेहद अहम और बड़ी खबर आ रही है कि अब गुरुग्राम में इंटरनेट सेवा शुरू कर दी गई है, लेकिन नूह में अभी भी आगे ये इंटरनेट सेवा बंद रहेगी। जिस तरह से आशंका जाहिर की जा रही है कि सोशल मीडिया के जरिए भी कुछ आपराधिक तत्वों ने कुछ भड़काऊ ऐसे वीडियो प्रसारित किए जिसकी वजह से ये बड़ी वारदात हुई होगी, और इसीलिए यहां पर एहतियात के तौर पर नूह में एक बार फिर से इंटरनेट सेवा को बंद रखने का फैसला किया गया है। नौ तारीख तक के, आठ तारीख तक के कुछ और इलाकों में, पलवल जैसे इलाकों में इंटरनेट सेवा बंद रहेगी। गुरुग्राम में इंटरनेट सेवा फिर से शुरू कर दी गई है, लेकिन जगह जगह धारा एक सौ चौवालीस लगाई गई है, एहतियात बरती जा रही है। और जहां पर कर्फ्यू थी वहां पर भी अब कुछ हद तक की ढील दी जा रही है। नूह में भी तीन घंटे की ढील दी गई थी। इसी तरह से इंटरनेट सेवा में भी अब कुछ रियायत लोगों को मिलती नजर आ रही है।
और एक और बेहद अहम खबर, इकतीस तारीख को जिस तरह की बड़ी हिंसक वारदात नूह में हुई थी, उसके बाद पुलिस का सख्त एक्शन देखने को मिल रहा है। लेकिन हरियाणा के डी जी पी पी के अग्रवाल भी नूह पहुंचे हैं इस पूरी वारदात के बाद में, और उन्होंने भी तमाम ऐसे स्थानीय नेताओं के साथ में मीटिंग की है, अपने वरिष्ठ अधिकारियों को निर्देश भी दिया है कि जल्द से जल्द इसमें कार्रवाई की जाए, जितने दोषी हैं उन्हें जल्द से जल्द पकड़ा जाए और कानूनी कार्रवाई उन पर की जाए। और बड़ी खबर इस वक्त की, नूह के ही विधायक मोमिन खान ने अब पुलिस से दरख्वास्त की है कि उनकी सुरक्षा बढ़ाई जाए। इकतीस तारीख को जिस तरह की बड़ी हिंसक वारदात नूह में हुई है, उसके बाद पुलिस प्रशासन का सख्त रवैया भी देखने को मिल रहा है। और अब नूह के ही विधायक ने ये अपील की है कि उनकी सुरक्षा का भी ख्याल रखा जाए। डी जी पी के दौरे के दौरान ही मोमिन खान ने उनसे दरख्वास्त की है कि उनकी भी जान को खतरा है और इसलिए उनकी सुरक्षा और थोड़ी बढ़ाई जाए।